मेरा नाम है राजू। मैं बहुत खुश था पहले, इंटरनेट से पहले। मेरे को फ्रंट engineer बनना था, स्कूल में था, बहुत मज़ा आ रहा था। मैं लगा बड़े होके मैं कोर्स करूँगा, इंटरनेट पे जाऊँगा, फ्री में कोर्सेज देखूँगा। बट आजकल क्या हो रहा है, हर जगह हमें रिसोर्सेज मिल रहे हैं, हर जगह दुनिया भर के रिसोर्सेज हैं। मैं एक कोर्स को स्टार्ट करता हूँ, दूसरी रील देख लेता हूँ, उसमें कहता है वो कोर्स बेकार है। दूसरे कोर्स को स्टार्ट करता हूँ, तीसरी रील देखता हूँ, उसमें कह देता है वो कोर्स बेकार है। मैं करूँ तो क्या करूँ? अगर आप भी राजू की तरह हैं, जो मेरे को पक्का पता है कि बहुत सारे आजकल जो फ्रेशर्स हैं और प्रोफेशनल्स हैं वो बिल्कुल राजू की तरह बन चुके हैं। सो इस वीडियो में हम बताएंगे बेस्ट रिसोर्सेज कौन से हैं और क्यों आपको वही फॉलो करने चाहिए या कोई भी एक रिसोर्स फॉलो करना चाहिए हमेशा। सो अब स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में एक गिव अवे होने वाला है। गिव अवे एक Udemy कोर्स का, उसका एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, वो क्या होगा अब जानते हैं। सो बेसिकली आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आपको फॉर्म भरना है। उसमें कुछ सवाल होंगे जिसमें से एक सवाल ये होगा कि मैंने इस वीडियो में ठीक है कितनी बार बोला है। बेसिकली आपको एक पूरी वीडियो देखनी होगी और उसमें मेरे को बताना होगा काउंट करके कि ठीक है मैंने कितनी बार बोला है। अगर आपने सही ऑप्शन दिया है तो आप एलिजिबल हो जाओगे गिव अवे के लिए। अगर मान लेते हैं दस लोगों ने सही आंसर दिया है तो दस में से कोई लकी ड्रॉ आएगा एक का, फिर वो हम गिव अवे कर देंगे। और सिर्फ ये नहीं है कि हमारा एक ही गिव अवे है, बेसिकली अगर हमारे हजार व्यूज है तो हमारा एक है, अगर दो हजार व्यू है तो दो है। हर हजार व्यू में हमारा गिव अवे का काउंट बढ़ता जाएगा, प्लस वन होता जाएगा। सो दो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो चुके हैं। पहला, पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हमारा ये है कि आपको उस पर जाके सही आंसर देना होगा, और दूसरा अगर हमारे जीरो से हजार व्यू आए तो एक गिव अवे, हजार से दो हजार आए दो गिव अवे, तो वो ऐसे ही बढ़ता रहेगा। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला रिसोर्स आता है complete web development course 2024 by Angela Yu. ये क्या है, इतना लंबा नाम? ये बेसिकली Udemy का एक कोर्स है, सबसे ज्यादा बिगिनर्स के लिए है ये। तो बेसिकली इसमें आपको पूरा सॉफ्टवेयर बनाना सिखाया जाता है, front end, back end, database, सब कुछ आपको सिखाया जाता है इसके अंदर। तो बेसिकली आपका हैंड्स ऑन के लिए बहुत अच्छा है। बिगिनिंग में जब आप हैंड्स ऑन करते हो, ये कोर्स मैंने पर्सनली लिया है। जब मैं बिगिनर था, मैं सिर्फ स्टार्ट ही कर रहा था web development में, मैंने ये कोर्स लिया था। इतना अच्छा कोर्स है, इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि मेरे को कॉन्सेप्ट वहीं पे समझ में आ गए थे और मेरे को वहीं पता चल गया था कि मेरे को फ्रंट एंड लेना है या बैक एंड लेना है, और मेरे को वहीं पे पता चल गया था कि web development होता क्या है। अब जरा समझते हैं इस कोर्स के टेबल ऑफ कंटेंट के बारे में, बेसिकली इसमें क्या-क्या सिखाने वाले हैं। सो, ये है हमारा web development course basically by Angela Yu. इसमें देखते हैं क्या-क्या होता है। देखिए अभी इसका प्राइस 449 दिख रहा है और मैं कहूंगा हमेशा इतने में ही खरीदना। कभी-कभी आपको यहाँ प्राइस 2000 3000 दिखेगा, वो एक दो दिन के लिए दिखता है, अगले दिन आइएगा आपको इतना ही दिखेगा। सो महंगा खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और इसमें 449 लिखा है तो 449 में ही खरीदिएगा जब भी इसका 449 प्राइस हो जाएगा।
अब नेक्स्ट आते हैं, नीचे जाते हैं, नीचे नीचे नीचे। तो देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले फ्रंट एंड web development सिखाया जाएगा, जिस वीडियो जिसके लिए आप यहाँ पे आए हो, ठीक है। उसके बाद देखिए H T M L, C S S basics जो होते हैं, मतलब बिल्कुल ही जो बिगिनिंग वाले होते हैं वो आपको सिखाए जाएंगे इसके अंदर। बहुत ही अच्छा कोर्स है, मैं फिर से बता रहा हूँ। C S S, H T M L जो आपको इसमें सिखाएगी, इसके अलावा आपको करने की जरूरत ही नहीं है, सच बोल रहा हूँ मैं। जो इस इसमें आपको सिखा दिया S T M L, C S S, वो आपको आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। आगे आप जी एस वगैरह पढ़ सकते हो और जितनी भी आपकी एच टी एम एल और सी एस एस की नॉलेज होगी वो आपके प्रोजेक्ट के साथ बढ़ती रहेगी। सो यहाँ पर अगर आप मोटा मोटा देखोगे, सी एस एस में flex box, grid, bootstrap, bootstrap एक फ्रेमवर्क होता है, वो भी आपको पता चल जाएगा कि फ्रेमवर्क को कैसे यूज करते हैं। और इसके बाद डोम क्या होता है, एक डाइस गेम आपसे बनवाया जाएगा। बहुत ही मजा आता है इस गेम को बनाने में, जब आप बिगिनर होते हो ना, इस गेम को बनाते हो, आहा अलग ही मजा आता है, ठीक है। सो डाइस गेम को देखिएगा, डाइस गेम भी आप बना पाओगे इसके अंदर। और ऐसे ही अगर आप देखोगे पूरा अच्छा कोर्स है। यहाँ पे डेटाबेस आपको बताया जाएगा, एपीआई कैसे बनाते हैं वो बताया जाएगा, बेसिकली बैकएंड कैसे बनाते हैं। इससे आपको एक नॉलेज हो जाएगी, एक सॉफ्टवेयर एंड टू एंड कैसे काम करता है। उसके अलावा फिर से एक प्रोजेक्ट होगा, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये है मेरे ख्याल से जो आपका first decentralise finance D app D bank के लिए बनाई जाती है। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा कोर्स है, मैं भी फिर से हाईली रिकमेंड करूंगा, इसको देखिएगा। अभी के लिए इतना ही था, अब आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं आपको ये कोर्स क्यों लेना चाहिए। Udemy पे तो पेड कोर्सेज होते हैं, पाँच सौ पाँच सौ रुपए के होते हैं। देखिए सबसे पहला ऑप्शन तो ये है, गिव अवे में पार्ट करिए, आपको फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद अब नेक्स्ट ऑप्शन आता है कि आपको पे करना होगा। अब मैं यू ये क्यों कह रहा हूं कि आपको पे करना होगा, बेसिकली यूट्यूब पे आपका फ्री कंटेंट है बिल्कुल, बट क्या होता है हम फ्री कंटेंट की वैल्यू नहीं करते हैं। जैसे आप इस वीडियोस की वैल्यू नहीं करते हो, मेरी वीडियोस की वैल्यू नहीं करते हो, बेसिकली उनको स्किप कर देते हो। सो इसलिए मैंने जानबूझ के पेड किया है कि पेड कोर्स अगर आप वहां पे जाके देखोगे, आपको दिमाग में ये रहेगा आपने रुपए दिए हैं, रुपए दिए हैं तो आप उस उस पूरे कोर्स को पूरा देखोगे। बट अगर यूट्यूब पे आप आते हो, आप एक वीडियो देखते हो, जैसे मेरी वीडियो आपने देखी, आधे में जाके स्किप कर दोगे कि फालतू हमें देखना ही नहीं है, हमने रुपए थोड़ी दिए, फ्री की तो वीडियो है। सो, ऐसे आप स्किप नहीं करोगे मेन कोर्स को। और मैं हमेशा कहता हूं दस को अगर आपके पास दस कोर्सेज है अलग अलग, तो एक पे ही फोकस करिए एक टाइम पे। ये नहीं कि दस दस आप आधे आधे कर रहे हो, फिर आपका दिमाग खराब हो जाएगा, आप ये कहोगे इतना सारा हम कैसे करें। सो हमेशा एक बार में एक कोर्स करिए। इसलिए मैं कह रहा हूं कि एक बार Udemy कोर्स पे पे करके देखिए, बहुत अच्छा कोर्स है, मेरे पे बिलीव करिए। और अगर आपको पे नहीं करना है तो गिव अवे में पार्ट करिए, ठीक है। सेकंड आता है React the complete guide 2024 by Maximilian. ये क्रिएटर एक ऐसा क्रिएटर है ना, ये आपको कनेक्टेड फील कराता है, इतने बेसिक्स मतलब इतने सिंपल तरीके से समझाता है कि आप एक बच्चे हो ऐसे समझाता है। ये कोर्स मैंने लिया था बिल्कुल उस web development के बाद, रिएक्ट JS का कोर्स। ये आपको पूरी रिएक्ट JS के डेप्थ में ले जाएगा कि रिएक्ट JS में क्या क्या आजकल यूज हो रहा है, क्या क्या लेटेस्ट है, क्यों रिएक्ट JS use करते हैं, क्यों हम वनीला जावास्क्रिप्ट यूज नहीं करते हैं, इसमें आपको सब समझ में आ जाएगा। फिर से वही बोलूंगा, Udemy का कोर्स है, गिव अवे में जाइए, फ्री में लीजिए। और बाकी इसका टेबल ऑफ कंटेंट क्या है अब वो देखते हैं। सो ये रहा हमारा द कंप्लीट गाइड रिएक्ट का कोर्स। मैक्सी मिलियन है, क्या नाम है इनका, मैक्सी मिलियन। बहुत ही अच्छे बंदे हैं, बहुत ही प्यार से समझाते हैं। मैंने खुद कोर्स लिया था इसलिए मैं बता रहा हूँ। फिर से इसमें भी सेम है, प्राइस हमेशा four ninety nine, four forty nine ऐसे ही रहेगा, तभी खरीदिएगा। दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये होगा, मत खरीदिएगा, अगले दिन आएगा फिर खरीदिएगा, ठीक है। हमेशा ये ऐसे ही रहता है, दो दिन के लिए पता नहीं Udemy को क्या होता है, तीन हज़ार रुपये कर देता है, अगले दिन फोर फोर नाइन्टी नाइन कर देता है। इनके समझ में नहीं आता मेरे को क्या सिस्टम है। सो यहाँ पे इसके रिव्यू देखिए आप, आठ लाख लोगों ने लिया है और दो लाख से ज़्यादा इसकी रेटिंग हो चुकी है। तो समझ लीजिए कैसे इसका कोर्स मतलब कैसा है, सब कुछ आपको समझ में आएगा। हर साल ये अपडेट होता रहता है, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए भी अपडेट हो चुका है। मैंने जब ये लिया था उस टाइम तो काफ़ी पुराना था ये, पर हर साल ये अपडेट करता रहते हैं। बहुत अच्छा कोर्स है। यहाँ पे देखिए आपको सब कुछ समझ में आएगा, कंपोनेंट्स क्या होते हैं, प्रोप स्टेट वगैरह सब यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। डीबगिंग कैसे करते हैं रिएक्ट ऐप की, यूज इफेक्टिव क्या होता है, फंक्शनल कंपोनेंट क्या होता है, क्लास कंपोनेंट क्या होता है। आप अगर यहाँ पे यहाँ पे देखोगे टेबल ऑफ कंटेंट में सब कुछ है। आपको ये भी सिखाया जाएगा डिप्लॉय कैसे करते हैं रिएक्ट ऐप को। काफ़ी लोगों को दिक्कत आती है कि डिप्लॉय कैसे करते हैं किसी ऐप को, वो आपको इसी कोर्स से समझ में आ जाएगा। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट जाते हैं तो यहाँ पे देखिएगा कोर्स का अब सॉरी ये नहीं, हाँ ये ये है main part React plus TypeScript. आपको रिएक्ट टाइपस्क्रिप्ट में कैसे लिखनी है वो भी इस कोर्स में आपको पता चल जाएगा। आजकल मोस्टली जो कंपनीज है, मोस्टली प्रोजेक्ट है, सब टाइपस्क्रिप्ट पे लिखे जा रही है, इसलिए ये काफी हाईली रिकमेंड होता है कि आपको टाइपस्क्रिप्ट आनी चाहिए, रिएक्ट के साथ कैसे लिखते हैं वो आपको इसमें पता चल जाएगा। मैं आपको फिर से बताता हूँ। सो बेसिकली जो भी कोर्स के लिंक हो गए आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके बाय कर लीजिएगा, और या फिर आपको गिव अवे में पार्ट करना है वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ गिव अवे में पार्ट कर लीजिएगा। थर्ड आता है जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट के लिए एक रिसोर्स मोर देन इनफ है, जो है you don't know JS. You don't know JS में छह बुक्स आती है टोटल छह। ये इसकी थोड़ी कॉस्टली भी है, कुछ टू थाउजेंड समथिंग में आती है Amazon पे अगर आप देखोगे। सो, मैंने ये खरीदी थी, इसको मैंने जैसे लिया मेरे को ऐसा लगना लगा मैं ही ओनर हूँ जावास्क्रिप्ट का। सो बेसिकली मैंने ही जावास्क्रिप्ट बनाई है। अब देखिए इसका फायदा क्या होता है, आ, इस बुक में आपको बेसिक सिखाए जाएंगे कैसे जैसे कैसे JavaScript behind the scenes work करती है। मतलब अगर, अगर आपने पार्स इंट किया है किसी स्ट्रिंग को, तो वहां पे पार्सिंग कैसे होती है बिहाइंड द सीन्स. अब इससे क्या होगा, जब भी आप डेवलपमेंट करोगे आपको पता होगा यार ये पीछे कैसे काम करता है, तो आपको एक कनेक्टेड फील होगा कोड के साथ, क्योंकि आपको पता है कि आगे पीछे क्या चल रहा है। अब देखते हैं इस बुक का टेबल ऑफ कंटेंट क्या क्या है। सो ये है हमारी you don't know JS book, बहुत ही प्यारी बुक है। मैं तो क्या बताऊं, बस मैं तो दिल आ गया इस बुक पे, इतनी प्यारी बुक है। सो, यहाँ पे हमारे पास आते हैं छह वॉल्यूम सेट, बेसिकली छह बुक्स मिलती है। पहली आती है async and performance, basically promises कैसे हैंडल करनी है, कॉल बैक के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं, वो सब आपको इसके अंदर पता चल जाएगा। प्रोमिसेस क्यों आई थी कॉल बैक के बाद, ये सब आपको इसके अंदर पता चल जाएगा। नेक्स्ट आता है this and object prototypes, basically कैसे इनहेरिटेंस होती है जे JS में, ये आपको समझ में आएगा। दिस ऑपरेटर क्या होता है, दिस कीवर्ड क्या होता है, सॉरी दिस कीवर्ड क्या होता है वो आपको समझ में आएगा। सब कुछ देखे दिस कीवर्ड ऐसा है, बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। मैं भी आजकल भी मैं कंफ्यूज होता हूँ उस बुक को पढ़ने के बाद भी, बट इसके बाद आपको हल्का सा कॉन्फिडेंस आएगा, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा कि दिस कीवर्ड क्या होता है, तब आपको आउटपुट क्वेश्चन और जो दिक्कत आती है डिबगिंग में वो सारी रिजोल्व हो जाएगी। और जैसे ही टाइप्स एंड ग्रामर क्या होती है, ये मोटा मोटा ये बताती है कि एरे स्ट्रिंग को कैसे कन्वर्ट किया जाता है, कोएर्जन क्या होता है, ये सब कुछ क्या होता है। E S six and beyond, basically नए नए क्या क्या ई एस सिक्स में आ रहे हैं और उसके बाद क्या आएंगे, जैसा कि इसका टाइटल बताता ही है।
स्कोप एंड क्लोजर्स, जो आपको ऑलमोस्ट पता होगा क्लोजर क्या होता है, स्कोप क्या होता है। सो बेसिकली स्कोप में आपको जब आप डिफाइन करते हो कर्ली ब्रेसिस तो क्या होता है, इस क्लोजर्स कैसे साइड इफेक्ट करते हैं, क्लोजर के ड्रॉबैक क्या है, प्रोस क्या है, सब इस बुक में आपको समझ में आ जाएगा। लास्ट आता है अप एंड गोइंग, पता नहीं क्या है, बहुत ही ये मेरे को समझ में नहीं आया था ये इन्होंने इसमें क्या क्या लिखा था। इन्होंने हालांकि ऐसा ओवरव्यू दिया था कि दूसरी बुक क्या है और आगे क्या आने वाला है, जावास्क्रिप्ट में क्या क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ये सब बताया है। ये बुक अगर आप नहीं पढ़ोगे तो भी वेल एंड गुड है। बाकी इन जो पांच बुक है इन सब में आपको पता चलेगा कैसे जावास्क्रिप्ट काम करती है और सब कुछ काम करता है जावास्क्रिप्ट के अंदर। अगर आपको लग रहा है ये बुक बहुत महंगी है तो एक बार गूगल करिए, आपको इसकी पीडीएफ फ्री में मिल जाएगी। छह के छह बुक फ्री में है पीडीएफ में गूगल पे। आ, मेरे को हार्ड कॉपी पसंद है इसलिए मैंने हार्ड कॉपी खरीद ली थी। अगर आपको हार्ड कॉपी पसंद नहीं है तो आप पीडीएफ डाउनलोड करके लैपटॉप में पढ़ सकते हो। बहुत ही अच्छी बुक है, अगर आपको असली इंजीनियर बनना है तो इसको जरूर पढ़िएगा। इसको पढ़ने के बाद आपको बहुत ही मजा आ जाएगा, मतलब जावास्क्रिप्ट का आप क्योंकि ओनर ही बन जाओगे, तो एक बार पढ़ के देखिए। फोर्थ आता है allrounder frontend masters. ओ frontend masters, इसको सुनते ऐसे ही लगता है कि यार बहुत महंगा है, ऑब्वियसली महंगा है, इसका कोर्स बहुत ही ज्यादा महंगा है। frontend masters में एक ऐसा ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे सब फ्रंट एंड के कोर्सेज है, web security, web accessibility, programming language खुद की कैसे बनाए, और जितने भी टॉपिक्स होते हैं JavaScript, H T M L, C S S, सारे यहाँ पे हमारे पास कोर्सेज है ए टू जेड। बट महंगा बहुत है, बहुत ज्यादा चार्जेस इसके। बट आपके लिए, आप एक स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट्स के लिए छह महीने के लिए फ्री आता है फ्रंट एंड मास्टर। बहुत कम लोगों को पता है, पर कैसे फ्री में लेना है मैं आपको बताता हूँ। सो बेसिकली गिटहब का डेवलपमेंट प्रोग्राम होता है, developer program sorry. So developer program में आपको एनरोल करना है, वो सब डिटेल्स आप लैपटॉप पे देखते हैं कि कैसे कैसे क्या करना होता है। चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे। सो, यहाँ पे हमारा आ चुका है frontend masters. So basically एक पूरा प्लेटफॉर्म है, पूरा जैसा देख रहे हो ना वेबसाइट है। जब भी आप इसके अंदर लॉगिन करोगे आपको इन चीजों की एक्सेस मिल जाएगी, ठीक है। एक पूरा पाथ बना रखा है इन्होंने, देखो बिगिनर के लिए अगर मैं बिगिनर पे क्लिक करता हूँ तो बिगिनर के अंदर web development कैसे स्टार्ट करें, उसके बाद सीएसएस में क्या क्या होता है, जावास्क्रिप्ट क्या होती है, सीएसएस फाउंडेशन क्या होते हैं, फर्स्ट स्टेप टू प्रोफेशनल, थोड़ा एडवांस जावास्क्रिप्ट क्या होती है, थोड़ी एक्सेसिबिलिटी क्या होती है, वो आपको इसके अंदर पता चलेगा, ठीक है। आपका फर्स्ट फेज पूरा हो गया बिगिनर वाला। सेकंड फेज में प्रोफेशनल फेज आता है, इस पर अगर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए हार्ड पार्ट क्या होते हैं जावास्क्रिप्ट के, बेसिकली इंटरव्यू कैसे क्रैक कर सकते हो वो वाला यहाँ पे आ गया। डीप जावास्क्रिप्ट फाउंडेशन क्या होती है, बेसिकली मोटा मोटा वही हो गया, इंटरव्यू कैसे क्रैक करना है। रिएक्ट भी इसमें आ गई, वन जावास्क्रिप्ट आ गई, वेब परफॉर्मेंस कैसे बढ़ाए वो आ गया। इसके अंदर फुल स्टैक आ गया फ्रंट इंजीनियर्स के लिए, अगर आपको फुल स्टैक में जाना है। फ्रंट एंड मास्टर फिर से बताता हूँ, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको सब कुछ मिलेगा, जो आप सोचोगे वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। डीबगिंग कैसे करनी है यहाँ मिल जाएगी, एक्सेसिबिलिटी क्या होती है यहाँ मिल जाएगी, सिक्योरिटी क्या होती है यहाँ मिल जाएगी। अब देखिए बहुत महंगा कोर्स है, अगर मैं आपको प्राइसिंग दिखाता हूँ इसकी, मंथली देखिए थर्टी नाइन डॉलर है। अब देखते हैं आज की प्राइस में कितना है, thirty nine dollar in rupees, तो देखिए तीन हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये।
एज अ स्टूडेंट आप नहीं कर पाओगे, अगर प्रोफेशनल हो मैं तो कहूँगा इसको बाय करिए, बहुत अच्छा है। मेरे वर्ड्स है, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं अभी भी इसको लेता हूँ, मैं इससे पढ़ता हूँ अभी भी, जब नई नई चीज़ें सीखता हूँ तो इससे ही सीखता हूँ। इसको करिए, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही एक, एक ही प्लेटफॉर्म है जो आपको फॉलो करना होगा अगर आपको पूरी फ्रंट एंड जर्नी करनी है, ठीक है। और इसके बाद आता है कि अगर आप फ्रेशर हो या फिर आप स्टूडेंट हो तो आप कैसे एनरोल कर सकते हो फ्री प्रोग्राम में। फ्रंट एंड मास्टर छः महीने के लिए फ्री आता है, छः महीने में आप बहुत सारे कोर्सेज कर सकते हो, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, देखिए गिटहब स्टूडेंट डेवलपर प्रोग्राम है, इस पे आपको साइन अप करना है। जब भी आप साइन अप करोगे ईमेल आईडी वगैरह मांगेगा, अगर ईमेल आईडी नहीं है तो आपके कोई डॉक्यूमेंट्स मांगेगा, वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट बेनिफिट लेने के लिए स्टूडेंट बेनिफिट पे जाइएगा, वहाँ पे जाके आप कंटिन्यू करिएगा, गिटहब के जो गिटहब पे जो आप लॉगिन यूज करते हो वो करिएगा। उसके बाद जब आपको लॉगिन डिटेल्स मिल जाएगी गिटहब डेवलपर प्रोग्राम की, वही आपको लॉगिन डिटेल यहाँ पे यूज करनी है फ्रंट एंड मास्टर के अंदर लॉगिन करने के लिए, आपका लॉगिन हो जाएगा और फिर आप छह महीने के लिए फ्री में यूज कर सकते हो इस कोर्स को। सिक्स्थ आता है front engineer YouTube channel. ओह, पहला यूट्यूब चैनल जो फ्री का है, जिसमें पेड नहीं है, है ना। ओके, सो बेसिकली इस, इस यूट्यूब चैनल में क्या है, इस यूट्यूब चैनल में सिस्टम डिजाइन है, सारी वीडियोस टॉप कंटेंट है, बहुत ही ज्यादा डिटेल में है, बहुत ही अच्छी है। अब आपको इसको कैसे देखना है, देखिए हर वीडियो में सिस्टम डिजाइन बना रहा है, मतलब जो हम वो क्रिएटर है वो सिस्टम डिजाइन बनाता है, उसके अंदर देखिएगा जो भी टॉपिक्स आपको दिखेंगे उनको यूट्यूब पे सर्च करिए, गूगल पे सर्च करिए, उनको पढ़िए। उनको जब आप डिटेल में पढ़ोगे तब आपको समझ में आता है पूरा फ्रंट एंड सिस्टम डिजाइन कैसे होता है। जैसे इसमें काफी बार आपको दिखेगा एक ब्रोटली करके यूज होता है, मेरे को नहीं पता था ब्रोटली क्या होता है, मैंने गूगल किया, फिर मेरे को पता चला ये कंप्रेशन में काम आता है रिसोर्सेज के। सो ये सब टॉपिक अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है मैं अभी क्या बोल रहा हूँ, ये आपको समझ में आ जाएगा जब आप frontend engineer का यूट्यूब चैनल देखेंगे। वहां पे सिस्टम डिजाइन के टॉप नॉच कंटेंट है बिल्कुल फ्री में, सबसे बड़ी बात यह है। तो वहां पे जाके देखिएगा, मोर देन इनफ है। इसके बाद आपको खुद देखने की जरूरत नहीं होगी, खुद की प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा फ्रंट एंड सिस्टम डिजाइन कैसे वर्क करता है। अब आते हैं सिक्स्थ पे, पिछला फिफ्थ था, मैंने सिक्स्थ बोल दिया था, अब आते हैं सिक्स्थ पे एमडीएन डॉक्स। सो देखिए मैं फिर से वही बोलता हूं, बुक्स डेप्थ में बताती है, वीडियोस ओवरव्यू देते हैं। सो एमडीएन डॉक्स बहुत ही बढ़िया कंटेंट है, वहां पे लिखा हुआ है, सारे एग्जाम्पल दिए जाते हैं। आपको कभी भी कोई दिक्कत आए एमडीएन डॉक्स पे जाइए, वहां पढ़िए। एमडीएन डॉक्स आप मोस्टली यूज करते हो, कर सकते हो एचटीएमएल के लिए। सो एचटीएमएल में क्या क्या होता है, सिमेंटिक्स कैसे यूज करते हैं और बाकी के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो कहाँ कहाँ यूज होते हैं, वो आप वहां पे एमडीएन डॉक्स पे पढ़ सकते हो। बहुत ही अच्छा कंटेंट है, डिटेल में बताया गया है। उसमें यह भी बताता है कि क्या क्या आप लोग यूज नहीं करना चाहिए, कौन से आपको प्रॉपर्टी यूज नहीं करनी चाहिए। एचटीएमएल, सीएसएस सब कुछ वहां पे लिखा गया है। जो भी अप टू डेट होता है, मतलब मान लेते हैं कोई डेप्रिकेट हो चुकी है, कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जो है ही नहीं, जो हम यूज ही नहीं करते हैं, तो वहां पे वहीं पे लिखा आ जाता है कि ये प्रॉपर्टी अब हम यूज नहीं करते हैं। तो सबसे ज्यादा बेनिफिट यही है कि वो अप टू डेट रहता है एमडीएन डॉक। जब भी आपको कुछ पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, एमडीएन डॉक पे जाइए, वहां पे पढ़िए, तो आपको डिटेल में पता चलेगा कि अभी ये यूज करते हैं या नहीं करते हैं। सातवां आता है एलिकेस्ट यूट्यूब प्लेलिस्ट। ये प्लेलिस्ट है गूगल के डेवलपर की तरफ से।
इसमें बेसिकली आपको बताया जाता है वेब एक्सेसिबिलिटी क्या होता है। वेब एक्सेसिबिलिटी क्या होता है आपको नहीं पता है तो तभी तो बता रहा हूँ, ये कोर्स आगे देखिए। इस कोर्स में आपको पता चलेगा एक्सेसिबिलिटी होता क्या है, कैसे आप एक्सेसिबिलिटी को बना सकते हो, कैसे उसको ठीक कर सकते हो, कैसे उसको डीबग कर सकते हो, कैसे उसको टेस्ट कर सकते हो, सब कुछ इस चैनल में लिखा गया होगा। फिर से मैं वीडियो क्योंकि हाई लेवल ओवरव्यू देगा, इसमें आपको क्या करना है, जैसे ही आप एक वीडियो देखोगे, बहुत ही छोटी छोटी वीडियो है, शॉर्ट्स में है, आपको मुश्किल से एक हफ्ता लगेगा ये पूरा कोर्स देखने में, पूरी प्लेलिस्ट देखने में। इसको देखने के बाद सारे टॉपिक नोट डाउन कर लीजिएगा, हर एक टॉपिक को गूगल सर्च करिएगा, यूट्यूब पे पढ़िएगा, डिटेल में पढ़िएगा क्या क्या कैसे होता है, फिर आपको वेब एक्सेसिबिलिटी भी आ जाएगी। वेब एक्सेसिबिलिटी एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत कम लोगों को पता है, मतलब बहुत कम रिसोर्सेज भी है क्योंकि इसके। सो ये रिसोर्स जो आपका है एलीकेस्ट, ये बहुत ही अच्छा बिगिनिंग के लिए प्लेटफॉर्म है, मतलब आपको यहाँ से स्टार्टिंग हो जाएगी कि ये क्या होता है, एक्सेसिबिलिटी क्यों होती है और एक्सेसिबिलिटी कैसे की जाती है। इसके अंदर ही आपको काफी सारे रिसोर्सेज के लिंक मिलेंगे जहां पे आप डिटेल में जाके देख सकते हो कैसे डिबग वगैरह करते हैं। सो हाँ, मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आपको एलीकेस्ट शो देखिए, बहुत ही अच्छा शो है, ऑब्वियसली गूगल की तरफ से है तो टॉप नॉच कंटेंट आप आ, मान सकते हो कि टॉप नॉच कंटेंट है। एट्थ आता है टाइपस्क्रिप्ट के लिए। टाइपस्क्रिप्ट क्या होता है? हाँ, अरे टाइपस्क्रिप्ट तो आजकल हर जगह यूज हो रही है। सो JS के ऊपर टाइपस्क्रिप्ट बनाई गई थी, तो टाइपस्क्रिप्ट आपको कहाँ से पढ़नी है, कुछ ज्यादा नहीं है, मतलब आपको मोस्टली हार्डली एक दिन लगेगा अपना स्टार्ट करने में टाइपस्क्रिप्ट पे। कुछ ऐसा हाई लेवल नहीं है, अगर आपने पहले सी प्लस प्लस वगैरह कर रखी है तो आपको पता है टाइप्स क्या होते हैं, वही वही सारा सेम लॉजिक यहाँ पे यूज हुआ हुआ है। सो, उसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा टाइपस्क्रिप्ट का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन। बाकी कुछ मत देखिए, अगर आपको कुछ करना है कोई भी यूट्यूब चैनल खोल लीजिए, वहां पे एक क्रैश कोर्स आ जाएगा, एक घंटे का, दो घंटे का, तीन घंटे का, वो कर लीजिए, वो भी मोर देन इनफ है। बट मैं रिकमेंड करूंगा टाइपस्क्रिप्ट का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पढ़िए। क्यों? क्योंकि वो अप टू डेट रहता है, हमेशा आपको पता चलेगा क्या वो प्रॉपर्टी अब भी एग्जिस्ट करती है, क्या वो प्रॉपर्टी के अगेंस्ट कोई नई प्रॉपर्टी आ चुकी है। सो इसलिए मैं ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन कह रहा हूँ। हमेशा मैं वही बोलता हूँ, वीडियो, बुक्स, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन ऐसे करिए, मतलब वीडियो आपको ओवरव्यू देगा, फिर बुक्स आपको डेप्थ में बताएगी, और जो डॉक्यूमेंटेशन होता है वो लेटेस्ट आपके अप टू डेट रखेगी कि कहाँ पे क्या क्या अभी चल रहा है मार्केट के अंदर। नाइन्थ आता है एक ऐसा ऐसा यूट्यूब चैनल जिसके ऊपर आप पता कर सकते हो नए नए टॉपिक्स, जिसके ऊपर आप पता कर सकते हो कि कैसे दूसरी कंपनीज ने अच्छे अच्छे प्रोग्राम की है, मतलब कैसे दूसरी कंपनीज ने किसी प्रॉब्लम को सॉल्व किया है, कैसे दूसरी कंपनीज अच्छी तरह कोड को यूज करती है, वो है JS कॉन्फ। सो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, पूरे वर्ल्ड में अलग अलग जगह कॉन्फ्रेंसेज होती है। जैसे अभी रिएक्ट इंडिया इंडिया में हुई थी, JS कॉन्फ इंडिया में हुई थी। उनका क्या फायदा होता है, नए नए डेवलपर आते हैं, मतलब अलग अलग स्ट्रीम से डेवलपर आते हैं, जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, काफी सारे स्टार्टअप से आते हैं।
कई बार आपने देखा होगा कि गूगल अपना फिक्स करता है कुछ डेवलपमेंट में, वो आर्टिकल ब्लॉग लिख देता है। ऐसे ही कॉन्फ्रेंसेस में होता है। जैसे हाल ही में मैं रिएक्ट इंडिया कॉन्फ्रेंस में गया था, वहां पे क्या हुआ था, एक रिएक्ट का डेवलपर आया हुआ था, उसने बताया था कि रिएक्ट में कंपाइलर आने वाला है और वो अभी हो भी चुका है। अभी अनाउंस कर दिया है रिएक्ट ने कुछ हाल ही दिनों पहले, एक हफ्ते पहले, कि वो कंपाइलर ला रहे हैं अपने नेक्स्ट वर्जन में। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ मेरे को पहले ही पता चल गया, क्योंकि वहां पे उसने कॉन्फ्रेंस में पहले ही टॉक दे दी थी इसके ऊपर। सो ये सब कुछ लेटेस्ट इंडस्ट्री ट्रेंड जो है वो आपको वहां पे पता चल जाएगा JS कॉन्फ के अंदर, और कैसे कैसे आपको चीजों को यूज करना चाहिए वो आपको वहां पे डिटेल में पता चल जाएगा JS कॉन्फ के अंदर। उस यूट्यूब चैनल को हमेशा देखिएगा, वो एक आपका ऐसा यूट्यूब चैनल होना चाहिए कि आप हर दिन एक उसकी वीडियो देख रहे हो। कॉन्फ्रेंसेस टॉक बहुत इंटरेस्टिंग होती है, बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक पता चलते हैं। तो हाँ, इतना आपको JS कॉन्फ को टाइम देना होगा कि आपको हर दिन एक एक वीडियो देखनी है, पूरा हर दिन एक एक वीडियो देखिए और आपके लिए सही है। टेंथ आता है एक ऐसा रिसोर्स जहां पे आपको पता चलेगा अच्छा कोड कैसे लिख के। कोड सब कोई लिख लेता है, अच्छा कोड नहीं लिखना होता किसी को, है ना, मतलब कोई कोई अच्छा कोड लिख पाता है। और इसमें दिक्कत क्या आती है, अगर आप फ्रेशर हो स्पेशली, आपको कोई सीनियर नहीं है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि अच्छा कोड कैसे लिखते हैं। फिक्र मत करिए, मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है, यहाँ पे जाके प्लेलिस्ट को देखिए, वहां पे आपको पता चलेगा अच्छा कोड कैसे लिखते हैं। उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। गिव अवे में पार्ट करना मत भूलिएगा, यहाँ पे नीचे मैंने गिव अवे का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन के अंदर, और अगर होगा तो मैं पिन कमेंट में भी उसको कर दूंगा। आज के लिए इतना ही, ठीक है, सेमीकोलन।